नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। आप लोगों को सभी को याद होगा पालघर केस। पालघर मॉब लिंचिंग या साधुओं के लिंचिंग के मामले में हमने सबने देखा कि देश में किस प्रकार से तथाकथित इंटेलेक्चुअल वर्ग या जो अपने आप को अर्बन नक्सल वर्ग हम उन जिनको कहते हैं और जो अपने आप को पढ़ा लिखा वर्ग कहता है, जो देश की एंटी एस्टेब्लिशमेंट फोर्स अपने आप को कहता है, जो ह्यूमन राइट के मामले में बातें करता है, लिंचिंग के मामले में ख़ासतौर से अगर अखलाक की लिंचिंग हो गई या अखलाक अखलाक की मृत्यु हो गई तो उसके पास बहुत बड़े बड़े स्टेटमेंट रहते हैं। अंसारी जैसे लोग जो उपराष्ट्रपति रहे, उनको भी भारत में भय लगता है। अभी हमने सबने देखा कि पालघर के केस में किस प्रकार राज्य सरकार की निष्क्रियता दिखाई पड़ी और उस निष्क्रियता का परिणाम ये निकला कि ऑनरेबल Supreme court को ऑर्डर देना पड़ा कि राज्य ने क्या किया। दो साधु अपने गाड़ी पर मुंबई से सूरत की तरफ जा रहे थे, रास्ते में उनकी गाड़ी एक एरिया में रोकी गई और वो एक जगह पर बिठाए गए या बैठ गए या गए या ले जाया गया, जो भी प्रकरण रहा हो, रास्ते में गाड़ी रोककर उनके ऊपर हमला किया गया और उन दो साधुओं की मृत्यु हो गई। साधुओं की मृत्यु के मामले में पुलिस का जो जो वीडियो आया, उस वीडियो में पुलिस वहाँ पर खड़ी दिखाई पड़ी, यानी कि पुलिस की उपस्थिति में साधुओं की हत्याएँ हुई। पुलिस की उपस्थिति को लेकर देश भर में हंगामा हुआ, पुलिस के ऊपर एक्शन की बात हुई, राज्य सरकार के ऊपर दबाव बनाना शुरू किया और राज्य सरकार ने पुलिस के ऊपर पहले शुरू में एक्शन नहीं लिया और न लेने का परिणाम निकला कि देश ने उस पर रिटेलिएट किया। देश की ही वो शक्ति थी, लोगों की वो शक्ति थी, सोशल मीडिया की वो शक्ति थी जिन्होंने आवाज़ उठाई और कुछ चैनल, राष्ट्रवादी चैनलों ने भी उसको खुल कर दिखाया। हालांकि आर भारत या रिपब्लिक भारत के एडिटर के खिलाफ मुकदमे भी हुए इन मामलों में और बड़ा सारा उनको एक लंबा संघर्ष झेलना पड़ा। क्यों? क्योंकि उन्होंने वो विषय उठाया था। सोशल मीडिया की टीमों ने भी विषय उठाया था। बहुत सारों के खिलाफ अलग-अलग तरीके से अलग-अलग प्रकरण में मामले उठाए गए और उनको किसी न किसी तरह से वो शांत रहें, इसके लिए पूरे प्रयास महाराष्ट्र में किए गए। महाराष्ट्र में भी इस बात का विरोध हुआ तो धीरे-धीरे करके आश्वासन ये दिया गया कि भाई ये मामला सीआईडी को दे दिया गया, क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन डिपार्टमेंट को दे दिया गया राज्य सरकार के द्वारा। और जब बहुत सारा आग्रह हुआ कि या तो सीबीआई को देना चाहिए या एनआईए को देना चाहिए, खासतौर से ये मामला एनआईए का बनता है जिसमें नेशनल इन्वेस्टिगेशन टीम ये पता कर सके या एजेंसी ये पता कर सके कि वाकई में इसके पीछे कोई साजिश थी या ये अनायास ही हो गया। वीडियो जिस प्रकार से आया, सूचना जिस प्रकार से वहाँ से आई, उनसे ये साफ जाहिर होता है कि ये प्री प्लान्ड था।
या इसमें पीछे पहले से इसमें बहुत कुछ प्लानिंग बनाकर रखी गई थी। और हिंदू समाज को कैसे डेमोलाइज किया जाए, साधुओं के ऊपर कैसे हमले किए जाएं, साधुओं को कैसे डेमोलाइज किया जाए, इस पर पूरा प्रयास हुआ। क्योंकि आज के साधु संत या जो हिंदू समाज है वो देश में एक जागरूकता का अभियान लिए हुए है। उस जागरूकता के अभियान में देश भर में वो चर्चा कर रहा है, विश्व भर में वो चर्चाएं कर रहा है। परिणाम अच्छे भी दिखाई दे रहे हैं। हाँ, तेईस लाख साधु के लगभग के ऐसे एक अनुमान है कि तेईस लाख लोग भारत में भगवा धारी पाए जाते हैं जो देश के लिए कुछ न कुछ करते ही रहते हैं। उनमें से एक आध प्रकरण कोई ऐसा भी मिल सकता है जो फर्जी या नकली तरीके से भगवा धारण किए हुए और समाज को गलत संदेश दे रहा हो। उस एक मामले को पकड़कर देश भर में बहुत सारे आंदोलन किए जाते हैं और हिंदू समाज को बदनाम करने के लिए पूरी शक्ति लगाई जाती है। उस मामले में कभी हिंदू आतंकवाद कहा जाता है तो कभी भगवा आतंकवाद कहा जाता है, कभी साध्वी प्रज्ञा जी जैसे लोगों के ऊपर अत्याचार किए जाते हैं। ऐसे बहुत सारे प्रकरण हमारे देश में आए। लेकिन ये जो साधुओं की हत्या, साधुओं की लिंचिंग का मामला आया है, इस मामले में पूरा देश चुप। केवल हिंदू समाज ने, सोशल मीडिया के बंधुओं ने उस पर आवाज़ उठाई और परिणाम ये निकला कि महाराष्ट्र सरकार दबाव में आई। उन्होंने यह आह्वान किया कि हम पुलिस के ऊपर एक्शन ले रहे हैं, लेकिन रियलिटी में कोई एक्शन दिखाई नहीं दिया। परिणाम ये निकला कि एनआईए से इन्वेस्टिगेशन के लिए ऑनरेबल Supreme court में केस आया। राज्य सरकार ने उसको अपोज किया और कहा कि नहीं, राज्य उस पर पूरी शिद्दत से इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। हम सब जानते हैं कि महाराष्ट्र में जो राज्य सरकार उद्धव ठाकरे जी के नेतृत्व में चल रही है वो कांग्रेस और एनसीपी के समर्थन से चल रही है और वो क्या-क्या नए प्रपंच वहाँ नहीं चल रहे हैं। हो सकता है कि उद्धव ठाकरे जी उसमें कम दोषी हों, लेकिन कमांडर को ही दोषी माना जाता है क्योंकि फौज उसी की मानी जाती है। अगर कुछ गड़बड़ होता है तो उसी की मानी जाती है। बिल्कुल सेम वैसे ही जैसे भगवा की फौज के अगर इस समय नेतृत्व मोहन जी भागवत कर रहे हैं और नरेंद्र मोदी जी सरकार में उनका नेतृत्व भगवा का कर रहे हैं, तो कोई भी गड़बड़ अगर देश में होगी तो पूज्य मोहन भागवत जी के ऊपर सवाल खड़ा होता है या फिर नरेंद्र मोदी जी के ऊपर सवाल खड़ा होता है। और होना स्वाभाविक भी है क्योंकि उनके नेतृत्व में ही देश में कुछ अलग करने का प्रयास हो रहा है। इसीलिए सवाल तो उद्धव ठाकरे पे ही उठेंगे, भले ही वो कांग्रेस के बंधु करवा रहे हों या एनसीपी के बंधु करवा रहे हों। Supreme court ने ऑर्डर किया कि एक डिटेल्ड हलफनामा लगाया जाए कि आपने साधुओं के मामले में पुलिस के ऊपर क्या एक्शन लिए। ऐसे एक अट्ठारह पुलिसकर्मियों के खिलाफ ऐसा कहा गया कि उनके ऊपर एक्शन लिए गए, लेकिन पहला हलफनामा लगा, कोई परिणाम नहीं निकला। Supreme court ने दोबारा कहा, दूसरा हलफनामा लगा, कोई परिणाम नहीं निकला और अब तीसरा हलफनामा कल लगाया गया।
उस तीसरे हलफनामे में जब सुबह सुनवाई शुरू होनी थी तो फिर एक दिन पहले हलफनामा लगाया गया, यानी कि कोर्ट्स को उस हलफनामे को पढ़ने का, और कितने पेज का हलफनामा लगाया गया, एक हज़ार पेज का एफिडेविट लगाया पुलिस के द्वारा। अब एक हज़ार पेज का एफिडेविट आपने एक दिन पहले लगाया, कोर्ट को उसको पढ़ने का अवसर भी नहीं मिला। मामला कोर्ट के अंदर पहुंच गया। कोर्ट में राज्य सरकार के सीनियर एडवोकेट आर वसंत ने कहा कि हमने 18 लोगों के खिलाफ एक्शन ले लिया है और इसमें इन्वेस्टिगेशन एनआईए को ट्रांसफ़र करने की कोई आवश्यकता महसूस नहीं होती, इसलिए एनआईए को इन्वेस्टिगेशन नहीं जाना चाहिए। यानी कि राज्य सरकार के मन में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो है ही, जिसमें राज्य सरकार कोताही बरत रही है कि वो एनआईए या सीबीआई को केस ट्रांसफ़र करने से मना कर रही है। राज्य सरकारें, जैसे आपको याद होगा कि आ, UTTER PRADESH में कई घटनाएं हुई, UTTER PRADESH की घटनाओं की इन्वेस्टिगेशन तुरंत एनआईए को दी गई या सीबीआई को ट्रांसफ़र करने के लिए राज्य सरकार ने लिखा। यहाँ तक कि सुशांत सिंह राजपूत या टीआरपी मामले में, सुशांत सिंह राजपूत मामले में बिहार ने सीबीआई को भेजा, टीआरपी के मामले में UTTER PRADESH सरकार ने सीबीआई को भेजा, क्योंकि कई स्टेटों का मामला था। लेकिन महाराष्ट्र की राज्य सरकार किसी भी तरह से सीबीआई के प्रति मुख करने को भी तैयार नहीं है। अब आरोप ये लगाए गए कि सीबीआई केंद्र सरकार के हाथ में खेलती है। अगर सीबीआई बनेगी, एनआईए बनेगी, तो किसी न किसी के हाथ में तो रहेगी, कोई ना कोई तो कंट्रोलिंग बॉडी रहेगा, क्योंकि भारत में कोई भी एजेंसी नॉन कंट्रोलिंग नहीं है। सबके ऊपर चेक एंड बाउंड्स हैं, चाहे वो Supreme court हो, चाहे वो हाई कोर्ट हो, चाहे वो सरकार हो, केंद्र की सरकार हो, या फिर लेजिस्लेशन स्वयं क्यों ना हो, इलेक्शन कमीशन हो या कोई और एजेंसी, हमने किसी को भी पूर्ण रूप से स्वतंत्र नहीं रखा है। हालांकि सीबीआई की इन्वेस्टिगेशन की रिपोर्ट हमेशा कोर्ट में आती है और कोर्ट में जब आती है तो कोर्ट अपने हिसाब से उसको डायरेक्शन देता है और कोर्ट को पूरा अधिकार है कि वो किसी भी मामले पर सीबीआई इन्वेस्टिगेशन लिख देता है और वो डायरेक्शन दे देता है। इसमें सरकार का कंट्रोल ज़रूर होता है, कंट्रोल मतलब मॉनिटरिंग ज़रूर होती है, लेकिन सरकार का कंट्रोल नहीं होता। अब मॉनिटरिंग के मामले में मिसयूज़ किया जाए, जैसा पिछली कांग्रेस की सरकारें करती रही हैं, उस मिसयूज़ का परिणाम अगर निकलेगा तो साध्वी प्रज्ञा जी जैसे लोगों के ऊपर प्रताड़ना भी हो सकती है। लेकिन आज ऐसा कोई माहौल, ऐसा कोई विवरण मिल नहीं रहा है। इस मामले में जब इन्वेस्टिगेशन लिखा गया, इन्वेस्टिगेशन वो इन्वेस्टिगेशन के लिए लिखा गया या एनआईए के लिए मामला आया, Supreme court में डायरेक्शन आया, Supreme court ने हलफनामा आज पढ़ने से कह दिया कि हलफनामा चूंकि कल ही लगाया गया था, आप किस प्रकार के काम कर रहे हैं, इतने लंबे समय से ऑर्डर है और उसके बावजूद आप एफिडेविट वो भी एक हज़ार पेज का एक दिन पहले लगाते हैं, यानी कि कोर्ट को पढ़ने का अवसर भी नहीं मिला कि कोर्ट उसको दो जूनियर लगाकर या, या इंटर्न लगाकर उसको पढ़वा ले और आपने क्या-क्या क्लेम किया है वो दिखा ले।
हालांकि याचिकाकर्ता का कहना यह है कि इन्होंने पुलिस के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, जबकि दो एफ I आर थी, उन दोनों एफ, एक एफ I R में पुलिस के अट्ठारह पुलिसकर्मी शामिल थे और जो दूसरी एफ I R थी उसमें आ, लोग शामिल थे, जिसमें दो सौ से अधिक लोगों ने मिलकर मॉब लिंचिंग की थी, उनके खिलाफ मुकदमे हुए। इस दोनों एफ I Rs में से पुलिस के ऊपर, पुलिस पर जो इन्वेस्टिगेशन करना था या पुलिस को जो दोषी ठहराना था, वैसा कोई नहीं आया, ये क्लेम है याचिकाकर्ता का। लेकिन अपोजिशन का कहना यह है, यानी कि राज्य सरकार का कहना यह है कि हमने अट्ठारह लोगों के खिलाफ एक्शन लिया है और उन अट्ठारह लोगों के खिलाफ जो एक्शन लिया है उसको हमने डिटेल्ड में यहाँ पर लिखा है, जिसमें से एक लोग बर्खास्त किए गए, कई लोग टर्मिनेट किए गए, सस्पेंड किए गए, कई लोगों के खिलाफ विभागीय कार्रवाई चल रही है, कुछ के वेतन काटे गए और ब्ला ब्ला ब्ला। लेकिन कोर्ट ने ये कहा कि हमने चूंकि पढ़ा नहीं है इसलिए आज हम इसकी सुनवाई नहीं कर सकते हैं, और यहाँ कोर्ट ने उसको फॉरवर्ड करने की बात कही, अगली तारीख डाल दी। और उन्होंने कहा, जब राज्य सरकार उस पर बहस कर रही थी तो कोर्ट को ये तक टिप्पणी करनी पड़ी, जब हम हियरिंग कर ही नहीं रहे हैं, जब हमने आपका हलफनामा पढ़ा ही नहीं है, तो हम आपकी, आपकी, आपकी बहस क्यों सुन रहे हैं और आप बहस क्यों कर रहे हैं। वो हड़बड़ाहट में एक टेक्निकली कि शाम को हलफनामा लगाया गया, सुबह कुछ पेज पढ़ा दिए जाएं और सरकार और कोर्ट को कुछ कम बातें बताकर कोर्ट से किसी न किसी तरह से रिलीफ ली जाए। मुझे लगता है ये प्रयास राज्य सरकार का रहा होगा, लेकिन कोर्ट ने बड़ी आ, शक्ति के साथ कहा कि चूंकि इस मामले में अभी तक हमने पढ़ाई नहीं की है इसलिए हम इसकी सुनवाई नहीं करेंगे, हम जब इसको पढ़ लेंगे तभी इसकी सुनवाई करेंगे। कोर्ट का एक अच्छा डिसीजन है। एक हज़ार पेज के हलफनामे में क्या-क्या लिखा है ये अगली तारीख में डिसाइड होने वाला है। और राज्य में एक साल पूरा होने के बावजूद, लगभग एक साल पहले मॉब लिंचिंग हुई थी, एक साल पूरा होने के बावजूद अभी बहुत कार्रवाइयाँ नहीं हुई हैं। ये पूरे देश के लिए एक अफसोसजनक बात है, एक अशुभ संकेत भी पुलिस इन्वेस्टिगेशन में होता है और हिंदू समाज के ऊपर हो रहे अत्याचारों का ये एक जीता जागता इलस्ट्रेशन है। और राज्य सरकार की निष्क्रियता या राज्य सरकार का बरगलानापन या राज्य सरकार जिस प्रकार से सक्रिय नहीं दिखाई दे रही है उसका भी एक जीता जागता इलस्ट्रेशन है कि Supreme court के डायरेक्शन के बावजूद तीन तीन हलफनामे लगा देने पड़ते हैं। भला हो उद्धव ठाकरे जी का, मैं उनसे आग्रह करता हूं कि आप हिंदू हृदय सम्राट बाला साहब ठाकरे के बेटे होने के नाते उनका कुछ तो फर्ज आपको पूरा करना ही चाहिए, उनको श्रद्धांजलि देने के लिए ही सही, लेकिन कुछ तो आपको करना ही चाहिए। सत्ता की लालच में इस प्रकार की जो एक्टिविटीज़ हैं, इस प्रकार के जो काम हैं, इन कामों में आपको सक्रियता दिखाई देनी चाहिए। जय हिंद, जय Bharat। Thank you very much. यदि आप लॉ पढ़ना चाहते हैं तो कहीं और क्यों जाना, हमारे ऐप को डाउनलोड करें और लॉ पढ़ें।